हेलो फ्रेंड्स, यह html का वीडियो number 18 है और पिछले वीडियो में हमने html forms क्या होते हैं इनके बारे में जाना था कि html forms क्या हैं और इनका इस्तेमाल हम अपने वेब डॉक्यूमेंट में किस लिए करते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने इस टॉपिक को कंप्लीट किया था और आज की इस वीडियो में हम form से ही रिलेटेड जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनके बारे में कंप्लीट करेंगे। जैसे कि जब हम form बनाते हैं तो वहाँ पर HTML input types होते हैं जिनका यूज करके हम form डिजाइन करते हैं। जैसे कि जब form में हम कोई मोबाइल number ऐड करवाना चाहें या यूजर से password डलवाना चाहें या हम वहाँ पे email, कोई file है, इस तरीके के जो हमारी चीज़ें होती हैं form में जो यूज होती हैं उनके लिए हम HTML input types जो होते हैं इनका इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए हम HTML input types को एक एक टाइप्स के बारे में कंप्लीट करेंगे कि बटन्स क्या हैं, checkbox क्या होते हैं, color क्या है, date क्या है। यानी कि जब कोई form बनाया जाता है तो उसमें बहुत सारे input types यूज होते हैं जिनका हम प्रैक्टिकल एक एक करके देखेंगे। बिल्कुल यहाँ से इनपुट type टेक्स्ट जो होता है यहाँ से हम एक एक प्रैक्टिकल देखेंगे। अगर आप लोग इस वीडियो को देखोगे तो आप लोग वेबसाइट में जब कोई भी form बनाना हो, जहाँ पर यूजर से कोई भी form सबमिट करवाना होता है, तब हम उस form को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए हम अपने नोट्स को करते हैं यहाँ से मिनिमाइज और ओपन कर लेते हैं अपने प्रोजेक्ट को। तो यहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट है। पिछले वीडियो में हमने इतनी फील्ड देखी थी कि इनका यूज हम किस तरीके से करते हैं। तो पिछले वीडियो को अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हो और उस वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हो। अगर आप लोग पीछे का वीडियो देखे होंगे तो आप लोगों को यह वीडियो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसमें हम कुछ शॉर्टकट चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए प्रोजेक्ट को कर देते हैं क्लोज और यहाँ से हम इस file को कर लेते हैं नोटपैड प्लस प्लस पे ओपन, जिसमें हमें कोडिंग करनी है। तो यहाँ से राइट button क्लिक करेंगे, नोटपैड प्लस प्लस पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो कोड लिखा गया है इस कोड को यहाँ से कर लेंगे सेलेक्ट, इसको हम यहाँ से कर देंगे डिलीट, क्योंकि हम बिल्कुल एक एक पॉइंट बताने वाले हैं, इसीलिए हमने पहले वाले कोड को डिलीट कर दिया है। अब आएंगे अपने नोट्स में और सबसे पहला हमारा दिया है इनपुट type टेक्स्ट। अब इनपुट type टेक्स्ट क्या होता है, तो input type text defines a one line text input field, यानी कि एक लाइन में एक इनपुट टेक्स्ट की file दिखाएगा। यानी कि जो इनपुट type टेक्स्ट होता है ये वन लाइन टेक्स्ट यूजर से इनपुट लेता है। जैसे कि जो यूजर form फिल करता है वो अपना फर्स्ट name, लास्ट name, यानी कि जो टेक्स्ट से रिलेटेड चीज़ें होती हैं उनका इस्तेमाल करेगा। तो क्या होता है जब हम कोई form बनाते हैं, अगर आप लोगों ने पीछे का वीडियो देखा होगा तो यह वीडियो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएगा। जैसे कि जब हम कोई form बनाते हैं तो form बनाने के लिए सबसे पहले form tag ओपन किया जाता है और यहाँ पे लास्ट में form tag हमारा क्लोज किया जाता है। और जो इनपुट type टेक्स्ट है, मान लीजिए हम form में यूजर से फर्स्ट name लेना चाहते हैं तो सबसे पहले हमने यहाँ पे फर्स्ट name type किया और बी आर टैग यूज किया लाइन ब्रेक करने के लिए। फिर यहाँ पे क्या किया, हमने इनपुट यूज किया, जो, जो हमारा input tag होता है उसका हमने यहाँ पे यूज किया और फिर यहाँ पे बीच में हमने type टेक्स्ट लगा दिया। type टेक्स्ट जो है ये यूजर से टेक्स्ट के रूप में डाटा इनपुट करवाएगा, यानी कि डाटा टेक्स्ट के रूप में लेता है। फिर यहाँ पे हमने name में फर्स्ट name रख दिया, यानी कि इस फील्ड में यूजर अपना फर्स्ट name फिल करेगा। तो चलिए यहाँ पर नोटपैड प्लस प्लस ओपन करते हैं और form बनाने के लिए सबसे पहले एंगल ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पे हम form tag लगा के form ओपन करेंगे। form ओपन किया और यहाँ पे हमको form tag जो होता है इसी को हमें यहाँ पे क्लोज कर लेना है। सबसे पहले हमने form tag ओपन किया और यहाँ पे हमने form tag को क्लोज कर लिया। अब यहाँ पे हम यूजर से फर्स्ट name इंटर करवाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम type करेंगे first name, first name type करेंगे, फिर इंटर कर देंगे और यहाँ पे हम इनपुट फील्ड इंसर्ट करा लेंगे। जो हमारा input tag होता है, यहाँ पे हमने input tag ओपन किया और यहाँ पे हमको लगाना type, type equal double quote के अंदर हमको यहाँ पे टेक्स्ट, यानी कि इस फील्ड में जो भी डाटा अपना यूजर इनपुट करे वो टेक्स्ट के रूप में होना चाहिए, जो हमारे नोट्स में यहाँ पे लिखा गया है। अब name में ही हमको फर्स्ट name रखना है। अब फर्स्ट name इसमें इसलिए रखेंगे, जब यूजर अपना यहाँ पे डाटा सबमिट करेगा तो जो हमारा डाटा होता है एक सर्वर पे अपलोड होता है, इसके बारे में हम अगले वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। तो उस सर्वर में जो डाटा स्टोर होगा तो वहाँ पर जो सर्वर होगा और उस सर्वर को जो ऑपरेट करता होगा उसको पता चल जाएगा कि यहाँ पर फर्स्ट name आया है इस फील्ड में और इस फील्ड में लास्ट name आया है, तो इसीलिए name में यहाँ पे फर्स्ट name रखा गया है। तो क्या करना है, फिर हमको इसी name को वहाँ पे रख देना है। यानी कि जब form बनाते हैं तो वहाँ पे हमको नोटपैड प्लस प्लस में यहाँ पे इनपुट type टेक्स्ट रखा हमने, input type टेक्स्ट रखा और यहाँ पे हमको name में रखना है फर्स्ट name, फर्स्ट name रख देंगे। इतना हमने यहाँ पे type किया, file को करेंगे सेव, कंट्रोल एस से file सेव हो जाएगी और यहाँ से कर देंगे इसको मिनिमाइज। फिर यहाँ पे हम इस नोट्स को भी मिनिमाइज करते हैं और प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। तो आप लोग यहाँ पर अभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट name और यहाँ पे बीच में अपना यूजर जो होगा और बीच में यूजर अपना फर्स्ट name यहाँ पे type कर सकता है। इसी तरीके से अगर हमको लास्ट name चाहिए तो यहाँ पे हम type करेंगे लास्ट name, यहाँ पे हम लास्ट name type करेंगे और यहाँ पे बी आर टैग लगा देंगे लाइन ब्रेक करने के लिए, जो बी आर टैग इस्तेमाल होता है बी आर टैग लगाएंगे और यहाँ पे इसी फील्ड को हम कर लेंगे कॉपी और नीचे यहाँ पे इसी टैग को हमें पेस्ट कर देना है। अब हमें यहाँ पे चेंज क्या करना है, इतनी चीज़ें जो है सेम रहेंगी, बल्कि यहाँ पे जो फर्स्ट name लिखा है यहाँ पे हमको केवल लास्ट name लिख देना है इस तरीके से, बस इतना ही हमको करना है। और file को करेंगे सेव, कंट्रोल एस से file को सेव किया और आएंगे यहाँ पे ब्राउजर में और इसको करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो फर्स्ट name यहाँ से लिखा हुआ है, जो फर्स्ट name है वो यहाँ से लिखा हुआ है और लास्ट name भी इसके आगे आ गया। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे हमने लाइन ब्रेक जो हमारा होता है टैग, उसका हमने इस्तेमाल नहीं किया है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे B R tag, B R tag लगा देंगे, file को करेंगे सेव, आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से रिफ्रेश करेंगे। तो जैसे ही रिफ्रेश किया यहाँ पे लास्ट name नीचे आ जाएगा और फर्स्ट name ऊपर है। अब ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे देखो जो लास्ट name हमने लिखा है, लास्ट name में हमने यहाँ पे बी आर टैग लगाया और यहाँ पे जो फर्स्ट name है, फर्स्ट name के आगे हमने कोई बी आर टैग नहीं लगाया है, इसीलिए फर्स्ट name लिखा। फिर यहाँ पे जो हमारा बॉक्स बन के आ रहा है, बॉक्स इसी फर्स्ट name के साइड में आ रहा है, लेकिन हम चाहते हैं फर्स्ट name ऊपर हो और उसके नीचे बॉक्स हो जिसमें यूजर अपना डाटा इंटर करे। तो हमको बी आर टैग यहाँ पे लगा देना है। file को सेव करेंगे और ब्राउजर में आके यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे तो इस तरीके से हम फर्स्ट name लास्ट name का जो बॉक्स है इसको बना सकते हैं। तो आप लोगों को यहाँ पे इनपुट type टेक्स्ट तो समझ में आ गया होगा कि इनपुट type टेक्स्ट क्या होता है। इनपुट type टेक्स्ट ये है, जब यूजर से अगर हमें किसी टेक्स्ट के रूप में डाटा इंटर करवाना हो तब हम इनपुट type टेक्स्ट का इस्तेमाल करते हैं। फिर यहाँ पे दिया गया है इनपुट type password. अब password क्या है, तो password वह होता है जैसे कि यूजर अपना email आईडी वगैरह जब फिल करता है वहाँ पर जो उस यूजर का password हो वो password अपना वहाँ पे इंटर करा सकता है। मान लीजिए यहाँ पे जब कोई व्यक्ति अपना email सेंड करेगा, मान लीजिए यहाँ पर कोई व्यक्ति है अपना यूजर नाम डालेगा और वहाँ पे password डालेगा, तब password हमको यूज करना होता है। एग्जाम्पल के लिए इसी को हम कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे हम आएंगे नोटपैड प्लस प्लस में, यहाँ पे कर देंगे पेस्ट ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए और यहाँ से हमको इंटर कर देना है। यहाँ से इंटर कर देंगे ताकि एक ही लाइन में ना हो बल्कि अलग-अलग लाइनों में हो जाए और आपको अच्छे से समझ में भी यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे बी आर टैग लगा के इस फील्ड को यहाँ से इंटर कर देंगे तो बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। तो यहाँ पे क्या है, यूजर name हमने लिखा और यहाँ पे बी आर टैग लिखा, फिर इनपुट type टेक्स्ट और name में यूजर name type किया। जो भी यूजर अपना form फिल करे अपना यूजर नाम डालेगा, फिर उसके बाद जो भी उसका password होगा यहाँ पे password इंटर करेगा। अब क्या करना है, file को सेव करेंगे, आएंगे यहाँ पे ब्राउजर में और इसको कर देंगे रिफ्रेश। तो देखो यहाँ पे यूजर name यहाँ से लिखा हुआ है, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो हमने लास्ट name लिखा है यहाँ पे हमने बी आर टैग नहीं लगाया। यहाँ पे बी आर टैग लगाएंगे, file को सेव करेंगे, ब्राउजर में आके इसको रिफ्रेश कर देंगे तो यहाँ पे first name, last name, user name और यहाँ पे password आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे हमने फर्स्ट name लिखा, एग्जांपल के लिए यहाँ पे लास्ट name और यहाँ पे हमने कोई यूजर name type किया और यहाँ पे जो भी हम password लिखेंगे, password हमेशा डॉटेड में लिख के आता है ताकि किसी को दिखाई ना दे, इसीलिए यहाँ पे password जो फील्ड यूज की गई है यहाँ पे type में हमने password रखा, इसीलिए यहाँ पे जो भी चीज़ें शो हो रही हैं बिल्कुल hidden है, किसी को दिखाई नहीं देंगी। जो भी यूजर अपना password type करेगा उसी को पता चलेगा कि यहाँ पे हम कौन सी चीज़ें type कर रहे हैं। तो आप लोग ये, तो आप लोग ये भी समझ गए होंगे कि password क्या होता है। Type password, password fill करने के लिए यूजर से इस्तेमाल किया जाता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट है इनपुट type सबमिट। अब सबमिट क्या है, सबमिट और कुछ नहीं होता, जब हम अपना form फिल कर लेते हैं और लास्ट में हमको वहाँ पे सबमिट button बनानी होती है ताकि हम अपना form वहाँ पे सबमिट करवा सकें, तो उसके लिए हमें यहाँ पे सबमिट button यूज करनी है। तो सबमिट button बनाने के लिए हमको इनपुट type सबमिट यानी कि इनपुट जो टैग होता है इसका इस्तेमाल करना है और type में हमको यहाँ पे सबमिट यूज करना है। मेन चीज़ जो है, मेन चीज़ हमारा type ही है।
कि हम यूजर से किस type का डाटा चाहते हैं, वो चीज़ हमको यहाँ पे type attribute में डालनी होती है। तो यहाँ पे जैसे हमने password type किया था तो यूजर से type password रखा था, और हम यहाँ पे button और यहाँ पे हम जो button बनाएंगे वो सबमिट button होगी। तो यहाँ पे हम type सबमिट रख देंगे और value में भी हमको सबमिट रखना है। तो ये क्या करेंगे, इसी को कर लेंगे कॉपी। कॉपी पेस्ट इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा जो समय है, समय अधिक ना लगे और आप लोगों को भी अच्छे से समझ में आ जाए। लेकिन जब आप लोग इन सभी का प्रैक्टिकल कीजिएगा तब इन सभी को कॉपी पेस्ट मत करिएगा ताकि आप लोग समझ नहीं पाएंगे। आप लोग एक एक टैग और एक एक जो हमारे attribute हैं उनको अच्छे से समझना है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, input type लगाया, सबमिट value में सबमिट type कर दिया और यहाँ पे जो password फील्ड है यहाँ पे हम बी आर टैग लगा देंगे ताकि लाइन ब्रेक हो जाए। file को कर लेंगे सेव, आएंगे ब्राउजर में और इसको करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही हमने रिफ्रेश किया यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे जो सबमिट button है, सबमिट button आ जाएगी। अगर हम यहाँ पे एक और बी आर टैग लगाते हैं, यहाँ पे हम एक और बी आर टैग लगाएंगे तो जो सबमिट button होगी, तो जो सबमिट button होगी उसके बीच में और स्पेस यहाँ से आ जाएगा। रिफ्रेश किया यहाँ पे और स्पेस आ गया। जैसे कि यहाँ पे हम अपना नाम type कर लेते हैं, कुछ भी नाम type करेंगे और यहाँ पे हम लास्ट name, यहाँ पे यूजर, यहाँ पे password, और जैसे ही हम यहाँ से सबमिट करेंगे हमारा डाटा ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। जो भी चीज़ हमने फर्स्ट name में रखी, जो चीज़ें हमने लास्ट name में रखी, वो हमारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो ये चीज़ें होती हैं जब हम form सबमिट करेंगे तो हमारी सारी चीज़ें यहाँ पर सबमिट हो जाती हैं। तो सबमिट button भी आप लोग समझ गए होंगे कि सबमिट button क्या होती है। सबमिट button अपना form सबमिट करवाने के लिए हम सबमिट button जो होता है इसका इस्तेमाल करते हैं और इसको बनाने के लिए हमको input type सबमिट यूज करना है। आप लोग यहाँ पर इसका अच्छे से प्रैक्टिकल कीजिएगा। फिर यहाँ पे आता है input type रीसेट। रीसेट क्या है, जो रीसेट होता है ठीक सबमिट की तरह ही बनाया जाता है, पर सबमिट button ये करता है जब हम अपना form फिल करेंगे और वहाँ पे सबमिट करेंगे तो हमारा डाटा सबमिट हो जाएगा। जो रीसेट button होती है, रीसेट button ये करती है, जैसे कि मान लीजिए जो हमारा ब्राउजर है और यहाँ पे जो भी हम डाटा सबमिट करते हैं, यानी कि जो भी डाटा यहाँ पे हम फिल करते हैं, सबमिट button प्रेस करेंगे तो वो डाटा सबमिट हो जाएगा। अगर यहाँ से रीसेट कर देंगे तो यहाँ पर जो भी हमने फील्ड में डाटा सेव किया, ये डाटा हमारा यहाँ से ऑटोमेटिक रीसेट हो जाता है। तो ये चीज़ें रीसेट button से कर सकते हैं। तो हमें रीसेट button बनाने के लिए input type रीसेट इस्तेमाल करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले input tag ओपन करना है, फिर बीच में हमको type और इक्वल में हमको यहाँ पे रीसेट जो चीज़ है इसका इस्तेमाल करना है। तो चलिए इसका भी हम यहाँ पे प्रैक्टिकल देखते हैं। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले input tag ओपन करना है, type में हमको रीसेट सबमिट करना, यानी कि जो यहाँ पे रीसेट लिखा है type में हमको रीसेट लिखना है और value में हमको रीसेट लिख देना है। इतना मैटर हमको लिखना है रीसेट button बनाने के लिए। क्या करेंगे, नोटपैड file को ओपन करेंगे और यहाँ पे बी आर टैग ऑलरेडी लगा हुआ है, यहाँ पे हम अपना जो कोड है इसको कर देंगे पेस्ट। तो हमने क्या किया, input tag ओपन किया, type में हमने रीसेट रखा, value में भी हमने यहाँ पे रीसेट type कर दिया। फिर file को करेंगे सेव, कंट्रोल एस से file को सेव किया और आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से कर लेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही हमने रिफ्रेश किया, यहाँ पे नीचे आप लोग देख पा रहे होंगे एक रीसेट button आ गई, लेकिन अब हम चाहते हैं सबमिट button इस साइड में है और इसी के साइड में यहाँ पे रीसेट button रहे। तो उसके लिए यहाँ पर जो सबमिट button के साइड में बी आर टैग लगा हुआ है इसको हम हटा देंगे, file को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे और इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे तो साइड में सबमिट रहेगी और यहाँ पे रीसेट button रहेगी। जैसे कि यहाँ पे हम अपना डाटा फिल करते हैं, कोई भी नाम हो, मतलब एग्जांपल के लिए हम रैंडमली type कर रहे हैं और यहाँ पे जब सबमिट करेंगे तो डाटा हमारा यहाँ पे सबमिट हो जाता है। अब यहाँ पे कोई दूसरा डाटा अगर हम सबमिट कर रहे हैं यानी कि फिल कर रहे हैं, डाटा फिल किया और यहाँ पे हम रीसेट पे जब क्लिक करेंगे तो क्या होगा, जो डाटा यहाँ पे हमने फिल किया था यहाँ से वो चीज़ हट जाती हैं और यहाँ पर वो चीज़ें सबमिट नहीं होंगी, क्योंकि सबमिट button से हम अपना डाटा सबमिट करवाते हैं और रीसेट button से हम अपना डाटा इसमें से हटा सकते हैं। तो आप लोग रीसेट button भी समझ गए होंगे कि इनपुट type रीसेट क्या होता है और इसका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं। तो इस वीडियो में हम यहीं तक रखेंगे इनपुट type रीसेट कि input type रीसेट क्या है और इनका इस्तेमाल हम अपने वेब ब्राउज़र में किस तरीके से करते हैं। तो चलिए हम मिलते हैं अगले वीडियो में और अगले वीडियो में हम जानेंगे रीसेट button के आगे जो हमारे input type है उनके बारे में कि इनका इस्तेमाल हम अपने वेब ब्राउज़र में किस लिए करते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for this watching video.